I am Karan Sakya. You are welcome on our channel Chemical Guru. So my dear students and my friends, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी मैं इस चैनल पर पीजीटी chemistry की प्रिपरेशन करवा रहा था और पीजीटी chemistry में जिसमें मैंने अभी फर्स्ट लेक्चर में हमने सिलेबस को डिस्कस किया था और इसके बाद मैंने एक छोटा सा टॉपिक लिया था जो फर्स्ट टॉपिक ही है सिलेबस का, molecular kinetics theory of gases, और बाकी पीजीटी का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है वो सारी चीज़ें हमने लेक्चर नंबर वन में डिस्कस कर दी। This is the lecture number two. Okay, so ये लेक्चर नंबर टू है, लेकिन इसमें एक्चुअली क्या है, लेक्चर वन में हमने जो टॉपिक कराया था वो था molecular kinetic theory of gases, तो उसी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स रह गए थे, क्योंकि हम एक भी चीज़ नहीं छोड़ेंगे जहाँ से क्वेश्चन आ जाए और आपसे ना हो पाए, ठीक है। तो <clears throat> उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स थे, तो पहले मैं उनको डिस्कस कर देता हूँ, वो पॉइंट्स क्या थे उनको हम देख लेते हैं। जिसमें हमारा फर्स्ट पॉइंट ये था कि एवरेज वेलोसिटी की हम बात कर लेते हैं, ठीक है, या इसको मैं इस तरह से ले लेता हूँ, चलो मैं लेता हूँ root mean square velocity, ठीक है। ये था हमारा root mean square velocity, root mean square velocity, इसको डिस्कस कर लेते हैं। अब देखो root mean square velocity को यू आर एम एस से रिप्रेजेंट करते हैं, U R M S, root mean square velocity. अब root mean square velocity है क्या, यानी कि mean का मतलब होता है एवरेज, या हम कहें mean वेलोसिटी, mean या फिर हम कहें एवरेज वेलोसिटी। तो जो वेलोसिटीज़ हैं उनका हम क्या निकाल देंगे, एवरेज निकाल देंगे, या फिर हम क्या निकाल देंगे, mean निकाल देंगे। और वेलोसिटीज़ मान लो सपोज किया हमने कि एन वन मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं, एन वन मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिनकी वेलोसिटी क्या है, you one है, और एन टू मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिनकी वेलोसिटी क्या है, you to है, और हमने कहा कि एन थ्री मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिनकी वेलोसिटी you three है। तो इस तरह डॉट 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 मान लेंगे कि U N, sorry N N molecules ऐसे हैं, एन एन मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिसकी वेलोसिटी यू एन है। तो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स लिए हैं जिनकी वेलोसिटीज़ डिफरेंट हैं। अब मान लो ये सारी वेलोसिटी दे रखी है, आपसे कहा जाए इसका एवरेज निकालो, तो अगर मैं एवरेज की बात करूं, ठीक है, इन्हीं से पहले मैं एवरेज निकाल देता हूं। तो यहाँ से अगर मैं जैसे देख लूँ, कहूँ कि मैं से आपसे इसमें एवरेज क्या होगा, इनका एवरेज निकाल दो, तो एवरेज अगर निकाल देंगे तो क्या होगा, एवरेज को हम लोग एवरेज वेलोसिटी भी कह सकते हैं, एवरेज कह दो या फिर एवरेज वेलोसिटी कह दो, तो एवरेज या फिर एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी अगर मैं निकाल दूं इन्हीं का जो कंडीशन हमने ली है, तो इससे एवरेज वेलोसिटी की क्या आ जाएगी, एवरेज वेलोसिटी क्या आएगी, पहले तो इनका मल्टीप्लाई करेंगे भाई, जो भी हमें दे रखा है एन वन है, एन वन और U one plus N two U two plus और dot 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 N N और यू एन।
अपॉन में फिर क्या करेंगे, टोटल जो हमारे मॉलिक्यूल्स हैं N one plus N two plus N three plus dot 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 N N, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, तो ये क्या आ गया हमारा एवरेज, ठीक है, एवरेज आ गया। और एवरेज वेलोसिटी को हम लोग जो है ना वो यू एवरेज से रिप्रेजेंट कर देते हैं, यू एवरेज। अभी हम बताएंगे, root mean को डिस्कस करने जा रहे हैं। और हालांकि एवरेज वेलोसिटी को निकालने का एक तरीका और होता है, ये तो सिंपल एवरेज हो गया, क्योंकि एवरेज में क्या है N one U one plus N two U two plus N three in U three plus dot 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 N N U N upon N one plus N two plus N three. अब यहाँ से जो एवरेज वेलोसिटी है इसको निकालने का एक फार्मूला और भी होता है। क्या होता है फार्मूला? तो यू एवरेज, यहाँ से आप अलग से नोट कर लेंगे इस फार्मूले को कि जो यू एवरेज इक्वल टू आता है eight R T upon pi M, ठीक है, eight R T upon pi M. यहाँ पर अभी हम बताएंगे कौन क्या चीज़ है, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। जो हमारा आर गैस कांस्टेंट है, टी टेम्परेचर है, पाई तो वैल्यू पाई होती है, एम यहाँ पर molar mass of the gas है। एम क्या है, किसी भी गैस का है जो मोलर मास है एम। और इसके बाद देखो, अब ये जो हमने एवरेज वेलोसिटी निकाला ना, हम बात कर रहे हैं किसकी, root mean square velocity, यानी कि mean वेलोसिटी का है या एवरेज, दोनों एक ही बात है। इसका मतलब एवरेज वेलोसिटी का है या इसी को हम लोग क्या कहते हैं, एवरेज वेलोसिटी को हम लोग जो है mean वेलोसिटी भी कह सकते हैं। एवरेज वेलोसिटी का है या इसको हम कहें mean वेलोसिटी, ठीक है। तो अब जो हमारे पास mean वेलोसिटी है और mean वेलोसिटी का क्या करते हैं, स्क्वायर करके root लगा दें। ध्यान से सुनना, mean वेलोसिटी का अगर हम स्क्वायर करके क्या लगा दें, root लगा दें, तो वही mean वेलोसिटी ही बन जाएगी हमारी root mean square velocity, ठीक है भाई। तो अब यहाँ से सही ढंग से अगर देखा जाए तो root mean, root mean square velocity क्या हो जाएगी, यू आर एम एस, यानी कि root mean square velocity equal to ये हमारा बनेगा जाकर के एन वन और यू वन का क्या कर देंगे, स्क्वायर, स्क्वायर तो लगाना, प्लस एन टू और यू टू का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, प्लस एन थ्री और यू थ्री का क्या करेंगे, square dot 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 N N है ना, एन एन और यू एन का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो अभी हमने क्या लिखा, जो हमारे पास mean वेलोसिटी थी उसी का हमने स्क्वायर कर दिया और अपॉन में जैसा था हम वैसा ही रखेंगे, कोई चेंज नहीं करेंगे। अपॉन में हमारा था N one plus N two plus N three plus dot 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 N N. और क्या कहा हमने कि mean वेलोसिटी का स्क्वायर कर दीजिए और स्क्वायर के ऊपर क्या लगा दीजिए, root लगा दीजिए, तो जो mean वेलोसिटी है वही बन जाएगी root mean square velocity. तो आपने क्या किया, इसी के ऊपर आपने root लगा दिया, इसके ऊपर root लगा दिया, तो अब ये बन गई है root mean square velocity. और root mean square velocity का ये निकालने का एक दूसरा फार्मूला और भी होता है, यू आर एम एस, इक्वल टू ये आपका होता है three R T upon M, three R T upon M. ये एक फार्मूला होता है जिसके थ्रू आप अंडर root में रहेगा, आप root mean square velocity निकाल सकते हैं। और अब इसके अलावा एक वेलोसिटी और होती है, इसको आप नंबर वन दे सकते हैं, चूँकि आपने, अ, बीच में एक ये एवरेज वेलोसिटी निकाल दी है तो आप ऐसे कह सकते हैं, क्योंकि जो एवरेज वेलोसिटी है उसी से mean वेलोसिटी तो ही तो हम root mean निकालेंगे। तो चलो अगर मैं इसको नंबर वन दे दूं कि पहले मैंने इसको निकाल दिया, इसके बाद हमने नंबर टू और नंबर थर्ड पे जो आता है वो हमारी रहती है most probable velocity, most probable velocity, most probable velocity. देखो most probable velocity को हम लोग यू एम पी से रिप्रेजेंट करते हैं, और U M P most probable velocity का मतलब है कि velocity possessed by highest fraction of molecule. जब मान लो किसी, अ, गैस के मिक्सचर में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, तो जिन मॉलिक्यूल्स की मैक्सिमम वेलोसिटी होगी, ठीक है, मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की जो वेलोसिटी होगी उसको हम लोग बोलते हैं कि most probable वेलोसिटी। और इसका फार्मूला जो होता है वो होता है टू आर टी, यानी अंडर root में two R T upon M. इस तरह से हम इनके फार्मूले याद कर सकते हैं। तो ये तो हो गई वेलोसिटी। अब बात ये आती है कि एग्ज़ाम में अगर मान लो देने जा रहे हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि सीधा-सीधा वो root mean square velocity का या फिर mean वेलोसिटी का या फिर most probable वेलोसिटी का फार्मूला पूछ देता है। अब आपको फार्मूला याद करने की ट्रिक भी बता दें कि कैसे याद करेंगे। तो आप लोग तो जानते ही हैं कि हम लोग जब भी कभी किसी संकट में होते हैं तो श्री राम को याद करते हैं ना, राम को याद करते हैं, राम के तो भक्त होंगे ही आप। तो देखो राम को हम लोग याद करते हैं, चलो भैया अब मुझे पता है कि फार्मूला याद नहीं आ रहा एग्जाम में, है ना, राम को याद कर लो तो शायद श्री राम वहाँ आकर के कुछ कर दें, तो मैं राम को याद कर रहा हूँ, ठीक है, फार्मूला मुझे याद नहीं आ रहा, मैं राम को याद कर रहा हूँ। देखो कैसे फार्मूला मुझे याद होगा। तो मैं यहाँ से लिखता हूँ जय श्री राम, आर ए और एम लिख दिया हमने, जय श्री राम। आर का मतलब यहाँ पर क्या है, root mean square velocity, और ए का मतलब यहाँ पर है एवरेज वेलोसिटी या mean वेलोसिटी का है, एम का मीन्स यहाँ पर है most probable वेलोसिटी। तो देखो राम 382 ऐसे याद करोगे, क्या करोगे, राम 382, ये कोड वर्ड समझ लो, है ना, कि राम को स्मरण करने का ये कोड वर्ड है, इसी से राम जो है प्रसन्न होंगे। राम 382, तो देखो 382 के कैसे याद करेंगे। तो अब ये फार्मूला मैंने, पहले तो सभी फार्मूले एक जैसे लिखे हुए मिल जाएंगे, तो लिख दो 382 लिख देता हूँ मैं, 382 राम 382, ठीक है। अब क्या है, कुछ नहीं करना, सभी में जो है आर टी अपॉन एम लगाते जाइए, और यहाँ पर भी आपने क्या किया, आर टी अपॉन एम लगा दिया, ठीक है, आर टी अपॉन एम, और इधर भी आपने लगा दिया क्या, आर टी अपॉन एम, ठीक है। और बस इन सभी पे क्या कर दीजिए, अंडर root लगा दीजिए। तो देखिए एग्जाम में आपको श्री राम ने जो है ये एक बार पूछा भी जा चुका है, ठीक है, क्वेश्चन, और पीजीटी में ही पूछा गया था, फार्मूला सीधा पूछा गया था, तो आपने श्री राम को याद किया। और याद रखना कि एक जगह जो, अ, राम है ना, राम, इसमें सबसे पहला अक्षर हमारा ए है, तो इसको हम लोग यहाँ पर पाई और लगा लेते हैं, ठीक है, पाई। तो ये हो गया कि श्री राम उसके नाम से जो है आपको ये याद रहेगा, राम 382 याद रखेंगे तो आपका three R T upon pi M, eight R T upon pi M, two R T upon pi M. अब क्या होता है, ये तो आपको मैंने फार्मूले याद कराने की ट्रिक बता दी, और सिंपल ये वाले फार्मूले तो आपको बता ही दिए कैसे कैसे करेंगे, ठीक है। एवरेज से स्टार्ट करना आप लोग, ठीक है, mean, mean velocity से स्टार्ट करना, और mean का स्क्वायर करेंगे तो mean के स्क्वायर का root करेंगे, क्या करेंगे, mean के स्क्वायर का root करेंगे तो वो बन जाएगा root mean square velocity. और इसके बाद क्या है, अब बात आती है, कभी-कभी ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका रेशियो क्या होगा, ठीक है। तो अगर मैं रेशियो की बात करूं, ठीक है, राम का जो रेशियो है यू आर एम एस यानी root mean square velocity, आपसे पूछा जा सकता है U R M S ratio और एवरेज है ना, ratio V U average, V R M S, U average ratio और U M P most probable velocity, इनका रेशियो क्या होगा। रेशियो आप इसी सीक्वेंस में लिखना, राम वाले सीक्वेंस में, ठीक है। तो आपको एग्जाम में किसी भी सीक्वेंस में दे रखा हो, आप अपने ये सीक्वेंस श्री राम को याद रखो। तो राम का मतलब यहाँ पर, आ, U R M S root mean square velocity, यहाँ ए है, ए का मतलब यहाँ पर एवरेज वेलोसिटी और U M P most probable velocity. अब यहाँ पर एक बात देखो ध्यान से, इसी को अगर मैं क्या करूँ, तीनों में आर टी आर टी आ रहा, तो देखो R T upon M cancel कर दो, R T upon M cancel कर दो, R T upon M cancel कर दिया, एम यहाँ पर मोलर मास है। अब क्या क्या बचा, ध्यान से देखो, यहाँ बचा हमारा अंडर root थ्री और इधर बचा हमारा अंडर root एट अपॉन पाई और इधर हमारा बचा है अंडर root टू। तो यहाँ से एक चीज़ तो हमें पता चल रही है कि अंडर root थ्री की वैल्यू कितनी होती है, आपको पता है कि वन पॉइंट सेवन थ्री होती है, और इसकी वैल्यू कितनी होती है, अ, अंडर root एट अपॉन पाई को जब आप सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो इसको आप थोड़ा सा एक मिनट के अंदर कैलकुलेट कर लेना, और कैलकुलेट करके ये वैल्यू आ जाती है 1.59, ठीक है, ये एग्जैक्ट वैल्यू आती है 1.59।
और अंडर root टू को जब सॉल्व करेंगे तो ये याद कर लो डायरेक्ट one point four one four यानी वन पॉइंट फोर वन मान लिया। तो रेशियो इसका क्या आया, इसका रेशियो आया हमारा one point seven three ratio one point seven three ratio one point five nine, ये, अ, सॉरी वन पॉइंट आएगा यहाँ वन पॉइंट फाइव नाइन और रेशियो वन पॉइंट फोर वन ये आया। या हम अप्रॉक्सीमेटली में ऐसे भी कह सकते हैं कि वन पॉइंट सेवन और रेशियो वन पॉइंट सिक्स कर दो, इसको राउंड ऑफ कर दो और रेशियो वन पॉइंट फोर कर दो, ठीक है। तो सेवनटीन सिक्सटीन फोर्टीन इस तरह से आप कर सकते हो याद। रेशियो किस किस का, राम का रेशियो है, Ram root mean square velocity की वैल्यू हमेशा सबसे ज़्यादा आएगी, फिर <clears throat> एवरेज वेलोसिटी की वैल्यू कम आएगी। रेशियो निकालना ये, जब रेशियो निकाला जाए और जब आप वो निकालेंगे तो ये 382 फार्मूला लिखने के लिए 382 याद रखना, ये ध्यान रखना। और <clears throat> most probable वेलोसिटी की वैल्यू सबसे कम आएगी। तो देखिए आपको जो है एग्जाम में पीजीटी क्वालिफाई करवाने में राम का एक बहुत बड़ा योगदान रहेगा। तो आई होप that कि ये तीनों ही फार्मूले आपको बड़े आराम से याद हो गए होंगे, ठीक है। root mean square velocity, अब एक्चुअली root mean किससे आता है, mean से ही आता है, ठीक है। तो ये इंटर रिलेटेड है, तीनों को हमने अलग अलग कर दिया है। सबसे पहले आप देखेंगे mean वेलोसिटी, फिर root mean square velocity, इसके बाद most probable वेलोसिटी, ये रेशियो भी आपने, अ, देख लिया है। इसके बाद फिर जो है अब हम क्या करेंगे, अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो अगर आपको चीज़ें क्लियरली समझ में आ रही हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स में इस चैनल को, इस चैनल को शेयर करिएगा। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जुड़े रहिए अपने साथ। So dear students and friends, thank you. जय हिंद, जय भारत।